नमस्कार आप दिख रहे हैं जुनतंद्र टीवी में हूँ आपके साथ अरणया थिवारी और इस वक्ति बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं आतंकियों पर सेना का बड़ा प्रहार चार आतंकियों नगरोटा में हुई मुडभेड तीन घंटे तक चली मुडभेड सेना ने मार गिराए जैश के चार आतंकियों बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं तो गाड़ी चेक की जारी थी जिसके बाद आतंकियों की तरफ से फारिंग की गई और जंबुकश्मीर में आतंकियों से नगरोटा में मुडभेड सेना की हुई ट्रक में थे आतंकियों पर प्रहार किया गया सेना का सर्च आप्रिशन अप लगातार जारी है तीन तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं पहले तस्वीर आपको ट्रक की दिखा रहे हैं जिस ट्रक स से जब चैकिंग की जारी थी उसके बाद आतंकीों ने प्रहार किया ट्रक्से अ या कि तो ट्रक में ब्लास्ट किए तस्वीर एं हम आपको दिखा रहे हैं फिलल हाइवे को बंद कर दिया गया है और सीना की तरफ से सार्चॉ ऑपरिशन जारी है तो हाइवे बंद फिलाल कर दिया गया है सेना का सर्च ऑपरिशन जारी है कश्मीर में आतंक्यों के ट्रक से जाने की सूचना मिली थी जब कश्मीर में सुरक्षा बलो को बड़ी कामयाभी मिली है सुरक्षा बलो ने चार आतंक्यों को मार गिराया है वाई ऐसे जू के दो जवान भी इस मुट्भेड में घायल हुए है घायलों को इस्पिताल में भरती कराया गया है फिलाल इलाके में तलाशी अभियान जारी है आपको बता दें कि सुरक्षाबलों को आतंकियों के ट्रक से जाने की सूशना मिली थी अब है जो जन्रे एक के चोतरवेदी आमारे साथ फोन लाइन पर जोर चुके हैं में मेजर जन्रल एक चोतरवेदी जी बहुत पूस्वागत है आपका जनतंतर टीवी पर पहला सवाल यहीं है कि जसतरे से देखा जाए सेना को एक बड़ी कामया भी मिली है चार आतंकियों को सेना ने मार गिराया है कैसे देखते हैं आप इसे यह ऐसा है कि जो पिछले करीब श्याट मैने से एक बहुत पॉजिटिव ट्रेंड शुरू हुआ है कि इंटेलिजेंस इंपुट बहुत अच्छे मिल रहे हैं जिसकी वजह से जितने यह इंटिनेशनल एलिमेंट यह बहुत जल्दी ऑचा इसमें क्या इलेक्ट्राणिक सेवेलेंस का बड़ा होता है जब से घुस्ते हैं भारतबर्श की सीमाओं में या लोसी को क्रॉस करते हैं तब से इनकी ट्रेकिंग शुरू हो जाती है और वार्ज इसमें उसके बाद जो सिक्यूरिटी फोर्स है वो अपना का हमारा जो डॉनों एलेक्ट्रोनिक्स एज़िवन इंटेलिजिएंस दूसरा यह इंविशन हम लोगों को बहुत कुछ लोकल लेवल से मिल रही है और लोकल लेवल से इनविशन बिलने का एक जो बहुत बड़ा इसको इसका इसका इस्प्लिकेशन समझे कि कि कल तक जहां प और अगर यहीं चलता रहा तो मेरे खाल में कुछ दूरों में जो यह में पूरी तरह से डाइडाउन हो जाए तीसरे चीज यह एक बहुत तगड़ा मेसेच यह जैशे मोहमद और लश्कर-ई-ताइबा और पाकिस्तान तीनों को जा रहा है कि आप इंदुस्तान में अपने प बच्चों को समझाओ और अगर वो गलत रस्ते से वापस आएंगे तो उनके लिए अच्छा है नहीं तो एंड बहुत बुरा होगा और जहां तक वाज का सवाल है वो अपना काम करती रहेगी तो अगर आप आजाओगे तो आप रिटेट हो जाओगे नहीं तो आपको पर जो चुके है नुजमातुर जी बहुत बहुत स्वागत है पहला सवाल यही है कि साफ्टार पर का जा सकता है बड़ी कारवाई सेना की तरफ से चार आतंक्यों को धेर क्या गया और एक जिस तरह से देखा जाए लगातार अप सर्च ऑपरेशन चलाय जा रहा है इंपु से बड़ी बात जो हमें समझने चाहिए कि अधानकवादी जो है अतंकवादी को यहां आता है किसी भी वज़जे से तो उसका जो भुष्च्छ है वो निश्च्छत है कि वो यहां से इलमेने चोके ही वाकत जाए यह जो सब्सक्राइब थी इस खबर पर पर एक तुर्ण लोग अपना काम करते रहेंगे और यदि कोई यहां पर आकर के जो इस तित्वी पिछले एक वर्ष में पहुत बेतर हुई है जम्मो कश्मीर में उसको बजाड़ने के प्रयास में यहां पर आएगा तो उसको यहीं प्रूप से होगा जो यहां पर की क्या है वो तस्वीर यहां साफ़ तो और पर देख सकते हैं बिलकुल और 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 इस बात से इसका एक और बाता में समझने चाहिए कि हमारे पास इन्फरमिशन लगाता रहा रही है हमारे पास उसके बारे में टिप्स लगाता रहा रहा है इसका अर्थ यह है कि जो वहां पर लोकल है उनका माइंड सैट बेतर तरीके से चेंज हुआ है और वो हाई हालों सेना की मदद करना चाहते हैं और जो नए हाला 370 निकलने के बाद 35 निकलने के बाद जो वहाँ पर पैदा हुए हैं उनकों को सपोर्ट करते हैं और वो चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर में शांती वापस बहाल हो और उसके लिए यह किसी प्रकार का कोई सब्सक्राइब करनी है कि अगर आप देश में गुसेंगा इस तरह कि किसी भी नापाक साजिश रचने की कोशिश की जाएगी तो उनका क्या हश्र होगा यह तस्वीर बता रही है अब्सक्राइब करेंगे जम्मू कश्मीर के प्रोग्रेस में और शांती बहाली में पहाली को रोकने के लिए तो आपका चही हश्र होगा इस चित्मान के चलें और यह उससे इनको बहुत बड़ा डेंक्ट महुचा है और यह लगातार होता रहेगा आर्मी अपनी रातार करती रहेगी जारी रहेगी उनके कारवाई और यह एक होग बड़ा शपलता मिली है जो कि अच्छा अच्छा कांग हो गया जी चोले बहुत बहुत बश्यूक्री तमाम जायुकारे क्लिए बातशीत करने के बहुत बश्यूक्री आमित रहना क्या कुछ करें चारों आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया गया है, सारे क्षेत्र को सेना ने और पुलिस ने कॉड़न कर दिया है, सेना ने और पुलिस ने पाकिस्तान की साजिश को भिफल करके जम्मु कश्मीर की जनता की रक्षा की है, पाकिस्तान जम्मु कश्मीर को लहु लु करने की साचिश कर रहा है